नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। कौन से महीने में घर बनाना शुभ होता है? घर बनाना कब प्रारंभ करें? Vastushastra में प्राचीन मनीषियों ने सूर्य के विविध राशियों पर भ्रमण के आधार पर उस महीने में घर निर्माण जो प्रारंभ करने का फलों के बारे में बताया है। जब मेष राशि में सूर्य होता है तब अगर आप घर बनाना प्रारंभ करते हैं तो अति लाभदायक होता है। जब वृषभ राशि में सूर्य हो तो संपत्ति बढ़ता है, आर्थिक लाभ होता है। अगर वृषभ राशि में जब सूर्य है आप घर बनाते हैं तो। मिथुन राशि में सूर्य के रहने पर अगर आप घर बनाते हैं तो घर में रहने वाले जो गृह स्वामी हैं उनको कष्ट होता है। कर्क राशि में जब सूर्य हो और घर बनाए तो धन-धान्य की वृद्धि होती है ऐसे घर में रहने से। सिंह राशि में जब सूर्य हो और इस समय अगर आप गृह निर्माण करें तो मान सम्मान यश बढ़ता है, सेवकों का नौकरों का सुख मिलता है। जब कन्या राशि में सूर्य हो और इस समय अगर आप गृह निर्माण करें तो रोग और बीमारी परेशान करती है। तुला राशि में जब सूर्य हो तब गृह निर्माण करना शुभ फलदायी है, आपका सुख बढ़ता है। वृश्चिक राशि में जब सूर्य हो उस समय गृह निर्माण करें तो धन आता है। धनु राशि में जब सूर्य हो तब अगर आप गृह निर्माण करें तो हानि होती है, विनाश का कारण बनता है। मकर राशि में जब सूर्य हो और आप गृह निर्माण करें तो धन संपत्ति देने वाला होता है ऐसा घर, यानी ऐसे घर में रहने वाले लोगों का दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की होती है। कुंभ राशि में जब सूर्य हो और इस समय आप गृह निर्माण का कार्य शुरू करते हैं तो ऐसा घर आपको रत्नों का लाभ देता है, धातुओं का लाभ देता है। मीन राशि में जब सूर्य हो और आप इस समय गृह का निर्माण करें तो चौतरफा नुकसान होता है। घर बनाने के लिए हमेशा शुक्ल पक्ष में का आपको चुनाव करना चाहिए। खासकर घर जो बनाने के लिए अच्छे महीने हैं, शुभ फलदायी महीने हैं, जब उत्तम फल देते हैं जिस महीने में गृह निर्माण, वो महीने हैं फाल्गुन, वैशाख माह, माघ का महीना, श्रावण का महीना, कार्तिक का महीना। फाल्गुन, वैशाख, माघ, श्रावण और कार्तिक, ये पांच महीने ऐसे हैं, इन महीने के भी शुक्ल पक्ष में अगर गृह निर्माण शुरू करें तो ये गृह निर्माण उत्तम फल देते हैं। किस दिन निर्माण कार्य शुरू ना करें, अगर हम दिन की बात करें तो मंगलवार, रविवार, ये दो दिन ऐसे हैं जिस दिन कोई भी शुभ कार्य नहीं किए जाते हैं।
और प्रतिपदा, यानी जैसे हमने कहा कि शुक्ल पक्ष में निर्माण कार्य शुरू करना है, लेकिन शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि, चतुर्थ तिथि, अष्टमी तिथि, नवमी तिथि, चतुर्दशी तिथि को आप निर्माण कार्य शुरू नहीं करें। अमावस्या के दिन भी नहीं करना चाहिए। नक्षत्र की अगर हम बात करें तो ज्येष्ठा नक्षत्र, रेवती नक्षत्र, मूल नक्षत्र, वज्र, व्याघात, शूल, व्यतिपात, गंड, विषकुंभ, पारिघ, अतिगंड योग में भी घर का निर्माण या कोई भी जीर्णोद्धार भूल कर भी नहीं करना चाहिए, नहीं तो घर फलदायक नहीं होता। लेकिन अति शुभ योग कौन से होते हैं कि जिस दिन आप गृह निर्माण करें तो वो घर भी शुभ हो और लंबे समय तक इसका सुख भोग सके। तो अति शुभ योग है शनिवार, स्वाति नक्षत्र, सिंह लग्न, शुक्ल पक्ष, सप्तमी तिथि, शुभ योग, श्रावण मास, ये सभी एक ही दिन उपलब्ध हो तो ऐसा घर देवी देवताओं को भी आनंद देने वाला, सुखों की अनुभूति कराने वाला होता है। तो हमेशा याद रखें, पाँच महीने बहुत शुभ होते हैं। बैसाख का महीना, श्रावण का महीना, कार्तिक का महीना, माघ शीश का महीना और फाल्गुन का महीना। मान्यता है कि इन महीनों में अगर गृह निर्माण आरंभ किया जाए तो घर में हर तरह का सुख आता है। और बैसाख महीने की तो ज्योतिष शास्त्र में इस महीने में गृह आरंभ करने से धन-धान्य बढ़ता है, पुत्र और आरोग्य की प्राप्ति होती है। और श्रावण के महीने में अगर आप गृह निर्माण शुरू करें तो पशु धन मित्र बढ़ाने वाला होता है। अगर आप कार्तिक के महीने में नए घर का निर्माण करें तो पुत्र स्वास्थ्य धन की प्राप्ति करवाता है। मार्गशीर्ष महीने में गृह निर्माण करने से अच्छे भोजन का आनंद लेते हैं, धन की प्राप्ति होती है। फाल्गुन मास में गृह आरंभ, गृह निर्माण आरंभ करने से धन सुख की प्राप्ति होती है और वंश को बढ़ाने वाला माना गया है। तो हम आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कर, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद। डिस्क्रिप्शन में विस्तार से हम दे देंगे।